ब्रेकिंग न्यूस बैंगलोर के सोमराज पेट के लक्षमी कोपरेटिव बैंक ब्रांच में लूट हुई है जैसा कि आप देख सकते हैं हम आपको वहां की तस्वीरे भी दिखा रहे हैं इस लूट के बाद बैंक के सभी कस्टमर घबरा कर पूछताज के लिए वहां पहुँच रहे हैं वो जानना चाहते हैं कि उनके पैसे और जेवरों का क्या होगा जो उन्होंने वहां जमा किये थे आप देख सकते हैं कि कुछ लोगों की आँखों से आसूरुक ही नहीं रहे हैं वो ये सवाल कर रहे हैं कि उनकी जिंदगी भर की महनत का क्या होगा प्रत्यक्ष दर्शियों का ये कहना है कि तीन लोग अपना मूँ धग कर वहां बैंक रॉबरी के लिए आये थे माना जा रहा है कि इस बैंक से करोडो रुपे चुराए गए है आये चांदते हैं कि लोगों का इस बारे में क्या कहना है इस एरिया के MLA के लिए ये फाइनल वार्निंग है हम एक हपते का वक्त देते हैं हमें किसी भी सूरत में हमारे पैसे वापस चाहिए वरना दिन रात आटो चला के मेनत करके अपनी बेटी की शादी के लिए पैसे जमा किये थे मैंने हमने अपना पैसा बैंक में इसलिए जमा किया था क्योंकि वो घर पे सुरक्षत नहीं था एक पर चार इस बॉल पर चौका लगेगा मुझे इस पर शर्ट लगाना है इस बॉल पर कितना है रहे दस तेरी डेट अब बढ़ बता जून सिक्स फिर तो इस बार ना पका सिक्स लगने वाला यह अगली बॉल का क्या है रहे एक पर दो मैम वो हॉस्पिटल वाला केस था ना अब वो बिल्कुल ठीक है हम देख अब यह विकेट नहीं गिरेगा बीस पेटी लगा दे तू येस तेरी तो हम क्या बात है बोल अपने लड़के को भेजता हूं पैसा उसे दे देना मैं ज्यादा क्रेडिट नहीं देता सिक्स प्लस ट चलो है ड्रिस ढआ चलो में लेजया है चलो मैडम फिलीज मैडम आप मेरे बच्चों को बच्चालो मेडम हमары शाधी के बहुत साल बाद हुए hadam यह दस लाख रुपे रख लीजे मैडम मेरे बच्चे को बच्चालीजे तुम लोगो को क्या लगता है अगर पैसे दे मैट पर काई इस इतना इचर क्यों रहे हो रिलाक्स डॉंट गेट स्टार्इट आम नॉट अहोरर बट आम टेरर लोगों को तुझे देख कर डर लगता है लेकिन मेरे तो आने के खबर से डर जाते हैं मेरे जाने के बाद ही डर्मी रहते हैं वैसे यह मेरे राशी में ही लिखा हुआ है ए चोटी बच्ची के सामने सिग्रेट पीता है शर्व नहीं आती तुझे हां मैडम आपको मुझे 16 लाग देने हैं वो देने की जरुवत नहीं है साथ में यह दस लाग भी रखो लेकिन मेरे काम में कभी रुकावट नहीं होनी चाहिए हां देख काम की बात तो होती ही रहेगी पहले इस बच्ची को जाने दिया से ए बच्ची को साइट कर रहे है मैड बच्चे भारत का भविश्य है कोई डॉक्टर बन सकता है कोई इंजीनियर या फिर कोई देश का प्रधान मंत्री बन सकता है और तु एक होने वाले प्रधान मंत्री की सामने सिग्रेट पीता है हां बैड मैनर्स वा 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 एक साथ में तीन-तीन काम कर रहा है बहुत बढ़िया कर रहा है अगर तु अपना यह मल्ती टैलेंट किसी अच्छे काम के लिए यूस करता ना तो यह देवी नारियल पानी की तरह एकदम ठंडी होती लेकिन अभी क्या है सोडा पोतल ओपन देख पेर नीचे रख थे गुटनों के बलाओ यह तेरा पहला और आखरी मौका है इसके बाद कोई भी चाला की की ना जान से जाएगा समझा भे प्यार से समझाया पर नहीं माला मेरी कोई गलती नहीं है तुम लोग को जिन्दा रहना है कि नहीं है अरे तो निकला ही दर से हलो मैडम तीन आदमी जो सोम्राज पेट बैंक रॉबरी में शामिल हैं वो इस वक्त विजयनगर की तरफ जा रहे हैं कार नंबर के जीरो नाइन एम ए सेविन जीरो सेवन नाइन कौन बोल रही है तू हलो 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 आप चलो निकलते हैं ठीक है अब ए ख प्रहु बहारा प्रुट ह हलो है का ममी भारा की वो नाइन प्रहुत है आपने आपने हमने उन्हें होलिवड स्टाइल में चेज किया था हम उन्हें पकड़ने वाले थे त्यापने क्यों जाने दिया ताइगर तेरा बर्दे कब आता है रहे जन्वरी दस उन्नी सो अठाथ अच्छा दस से उल्टी गिंती शुरू कार वो क्यो मेडम कर ना दस नो आठ साथ छे पांच चार माडम आपने यह कैसे किया अगर कुए में तयारने की कोशिश करोगे दूपर तो आना ही पड़ेगा ना वरना डूपके मर जाओगे वैसे भी इन्हें डेड एंड देखकर वापस आना ही था हम जावास हैंसम फत्रों के खिलाडी यह सब नामना तुम्हारे उपर सूट नहीं करते हैं हिरोस फॉलो मी मैं उनके साथ हूँ क्या मैंने कहा जाने को तुमसे लेकिन अगर वह भाग गये तो हां इनके चेहरे देखे बिनाए मैंने यह यू पकड़ लिया था अब तो चे के में पकड़ लोंगी करनाटक पुलिस वेरी टैलेंटेड जी माडम गाड़ी चालो करो ओके माडम बैंक की लूट को पांच दिन हो चुके हैं लेकिन आपको ये केस आज सुबह दिया गया और आपने इतनी जल्दी सॉल्व भी कर लिया क्या आपको ये पहले से पता था एचलो रे सिद्धा चलो मैडम आपने इनके चेहरे क्यों छुपाए हैं क्या ये वही चोर है या इनकी जगह आप किसी और को पकड़ के लाई है मैडम हमें शक्त था इन लोगों पर इसलिए अरेस्ट किया है हाँ तो हीरो लोग मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं पता है और ना ही पुलिस के पास तुम लोगों का कोई ट्रैक रिकॉर्ड और वैसे भी तुम लोग कोई प्रोफेशनल क्रिमिनल्स नहीं हो और ये बैंक रॉबिरिन ना तुम लोगों के बस की बात बिल्कु सच बताओ, तुम लोगों ने उस 12 करोड का क्या किया है, कहा चुपाया है, अगर सच बताया तो ये देवी नारिल पानी की तरह ठंडी रहेगी, चल चल, अब बग दे, चल, मैणा, मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, मैणा, मैंने सच में कुछ नहीं किया, मैणा, इसमें मेरा कुछ आथ नहीं है, तुम लोगों की ये तोते जैसी रर सुन-सुन करना, मैं बहुत पक्कई हूँ, ए, जरा हड़िया तोड़ो रहे इनकी, तब ही बखेंगे ये लोग, तब तक मैं जरा चाय पीकराती हूँ, अगर मैने तुम लोगों की धुलाई शुरू क कर दीना, तो सारी सच्चाई बहार निकलाएगी, ए, होजार लाओ, छे, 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 ये क्या है, अरे पिछली बार वाले मावाली का खून अभी तक इस पर लगा हुआ है, अगर यही इस्तेमाल करूँगा, तो इननों को एट्स हो जाएगा, और हुमन कर देंगे, हम यही करते रहेंगे, क्या, ए, दूसरा होजार दे, कितनी बद्बू मार रहा है, और यह कितना बड़ा है, और गंदा भी बहुत है, थो, पेचारे, कितने मासूम है, अभी यह लोग नए नए चोर बने हैं न, इनके लिए कोई छोटा मोटा होजार लाओ, द अब यह सच बताएगा, इसको खोल कर नीचे उतार, और मैडम के पास लेके जा, हाँ सर, चल अब तेरी बारी है, नहीं सर, कालदार, इसके पैंट उतारो, सर, मैं आपको सब सच बताता हूं सर, यह भी बोलने को तयार हो गया, इसे भी उतार कर मैडम के पास ले जा, सर, अ बताता हूं इस तरह से चाय पीने का ना मजाई कुछ और है हम लगता है अब डर लग रहा है एक चुटी सी सुई ने सारा काम कर गया हमारा क्यों भे सच बताएगा ना जी मेडम बता है यह चुप क्यों है जल्दी बता सर समझ मैंनी आरा कां से शुरू करो थोड़ा सा सोचन मैडम मैं तो आप ही की तरह एक बड़ा पोलिस ओफिसर बढ़ना चाहता था मैडम हम से जाना क्या चाहती हो पांच दिन पहले जिस बैंक को लूटा था उसके बार में बता अरे बोला मैडम इसको बोलो ना मुझे मारे नहीं मेरा उन पैसों से कोई भी लेना देना नहीं ह मैं आपको सब सच बताता हूं मैं SLV होटल का सप्लायर हूं जब भी वहां पर कोई होम डिलीवरी का ओडर आता है ना तो मैं वक्त से पहले पहुंच आता हूं आज सुभा आमको बहुत बड़ा ओडर मिला था लेकिन मेरे मालिक ने कहा कि मैं ओडर सही वक्त पे नहीं लगी हुई थी मैं शर्थ आरना नहीं चाहता था इसलिए मैंने अपना पार्सल उस गाड़ी में डाला और सीधा महां से गाड़ी लेके चल दिया मुझे लगा कि मैं बाद में सौरी बोलके छूट जाओंगा मैं गाड़ी एक दम स्पीड में बगाने लगया क्योंकि पार करते ना मैं ड्रेस बता दूगा उसने मुझसे कहा कि गाड़ी में बैठ जा तो मैं बैठ गया इससे जादा मुझे नहीं पता मैंड़ी जब हम वैन में जा रहे थे तो मैंने एम्मिलेंस की आवाज सुनी लेकिन जब पीछे मुड़ कर देखा तो वह पुलिस की गाड़ी मैं सच बोल रहा हूं मैं ना तो इस कार के ड्राइवर को जानता हूं और नहीं उस दूसरे आदमी को इस बैंक रॉबरी से और इन दो लफड़ेवाज लोगों से आप उनका कोई संबन नहीं है मैं मैं आपको अपनी गल्फरेंड का नंबर देता हूं चाहे तो उसे क्यों कर रहे हूं अगर मैं तुमसे लिट्टी हूं तो क्या तुम अपना बन कर दोगे मैं प्लीज प्लीज मुझे ज्यादा मत मारना मैंडम तरहसल वो चिपकली पर डिस्टब कर रही है तेरे स्टोरी में तुने मुझे एक दबंग हीरों से कंपेर जो किया है ना वह सू एक ही कहानी को अलग अलग तरीके से बता रहे हैं तुमें क्या लगता है मैं कबसे यही कहना चाहता था मैडम अच्छा तो इधर बैठ कर फ्रेस्ट ला करो मेरा क्या काम है अब मैं यहां खड़ा हूं तो कुछ ना कुछ डिसिजन तो लेना ही पड़ेगा ना लेकर जाओ को इसे हां टाइगर मेरी कड़क रोटी तैयार है ना एक दम मेरी तरह कड़क है मड़म यह रहा यह रहा मेरा राजी नामा पत्र इसमें मैंने साफ साफ लिख दिया है कि अगले 15 दिनों में आपका सारा पैसा आपको मिल जाएगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं यह लेटर सिदे सीम को भेज दूँगा यह पकड़ो जी सर यह कौन था अगर इसने आगे पहुचा दिया तो दिक्कत हो जाएगी जाओ उसे वापस बुलाओ सर लोगों को बहुत परिशानी हो रही है आप अपना पैसा उन्हें क्यों नहीं दे देते जब बैंक से पैसे मिलेंगे व कोई ऐसी वैसी ऑफिसर नहीं है केरिंग डेशिंग ऑफिसर देवी 150 के सिसा भी तक खत्म कर चुकी है मैंने अपना राजी नामा पत्र इसलिए नहीं दिया कि मुझे खुद पर भरोसा है मुझे देवी मेडम पर भरोसा है अब मैं मेडम से बात करता हूँ है देवी को फो लोग मेरे घर पर मुझे न्याय मांगने आए हैं और क्योंकि मुझे आप पर पूरा भरोसा है इसलिए मैंने वादा किया है कि उनका पैसा 15 दिनों के अंदर मिल जाएगा वादा आप किये जा रहे हो और काम आप मुझे से करवाना चाहते हो तरसल इस इलाके के लोग मेरे अपने लोग है ये थोड़े शरार्ती लोग भी है काम तो आप हमसे कराते और पबलिसिटी खुद को चाहिए मैडम इस इलाके में जो भी होता है चाहे अच्छा हो या बुरा सब मेरे अंडर ही होता है देखे आप अपना काम कीजी और हम अपना काम करेंगे रिजल्ट सब के सामने आएगा तो सब को पता चल जाएगा कि छोर को और है थैंक्यू बीज़ा tornado देख्यू मैंने आप से तीन लड़कों के बारे बात की थी वुर में से एक लड़का आपके यहां पे काम करता था क्या जानते आप उसके बारे में ओमू तो बहुत ही अच्छा लड़का है मैडम, अगर उसके जैसा लड़का हर होटल में होगा ना, तो होटल मालिक को टेंशन की ज़रोती नहीं देखो मालिक, यह पीजा आट है, और यह देखो, यह मैक डॉनल्ड है, और इसको बोलते हैं डॉमिनूस, क्या है? वह भी फोन नंबर के साथ, लेकिन यह कुण सा रेश्टरून्ट है? मेरे पिताजी के शुरू के वार रेस्टरंट दिखा के मुझी क्या पताना चाहरा है? अब बस भी करो मालेक, वर्देशी ओने यहां पर आके मैक डॉनल्ड, डॉमिनोस की कितनी सारी ब्रांचेस दस साल में खुल दिया हो और अभी एक्डम हाराम से जीरे ले ले, एश कर क्या चाहता है? आपका दुनिया चुड़ने का वा अगता है लेकिन आप इला का चुड़ने को नहीं मानते हो आप इसका जिम्मेधरी आपने पे सौब दो आपने इसको पूरा दुनिया में फेमस कर डालेगा, विट फ्री होम दिलिवरी औल्सो, यू नो तुझ पर पूर यू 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 टेल में, आइ विल पैक एंड किव इट तो यू, नाइ नाइ मुझे तो एक घर चाहिए, यहां के लोकल लोग भी इतनी अच्छी हिंदी नी बोलते जितनी तुम बोल रही हो, आई परदेश से हो लेकिन तुमसे देश की महका रही है, एक घर क्या, तुम्ह दान्यवाद, मेरे यह एक लड़का है, उसका नाम है ओमू, वो तुम्हे अच्छा गया ढूंड के देदेगा, आच्छा, कहां पर है वो, अभी तो वो किसी काम से पाहर केया हुआ है, खैसा काम, पपा की सेवा, क्या मालेक, एक दम बढ़िया गोरी माम किधर से ढूंके लाए हो, अरे से घर चाहिए, जा के घर दिखा दे, आप उन्से नहीं होगा, अरे परदेशियों को कोई अपने घर में जगा देता है क्या, जरूर अपने घर से भाग के आई होगी है, एक्स्क्यूज मी, मैं यहा कि भाषा पासंद है, इसलिए सीखी है, क्या बूल रही है, जा के योगा टीचर के लिए घर देखना, कुछ भलाई का काम कर ले, मालीक, आपका बोलना नहीं टाल सकता है, अच्छा मेडम, तुमारो मार्निंग 6 एम को, एकदम नहा दो के दुकान पर पहुँच जाना, तो कि अच्छेट मेरे सारे खिल पता ही है, चाल आ लेजा, जा के कर देखो जाओ, जा के गर देखो, जाओ, लेजा, जा के गर देखो, जाओ, बाई You see, I come, okay Hello I ame Gully number 17 में हूँ, अब हाता हूँ Hey madam, घर कईसा लगा, अच्छा ही नहीं? चीक है, रेंट कितना है? मुझे नहीं नहीं टोमारो वन गुड सेलेक्शन हाउस इस दन दू और डाई तुमको फाइनल करना ही पड़ेगा यह भी चापीते हैं तो इनके सब चोचले बाजी बंद हो जाते हैं हाई मैंडम हाई कम-कम यह वन मिनिट अब हटना ग्राफिक जांब हाई हाई मैंडम देखलो हाई बोलो सार अबी डिलीवरी के लिए 15 मिनिट बागी है एक्स्क्यूसमी जरा यह रूमी देखलो ना अटिक अटिक है रखता हूँ क्या हाई अव इस दो हो मैंडम प्यूटिफुल हाउस अपना सेलेक्शन अच्छा ही होता है लाहन काे अट्जार के लाहन कता है अनगा टॉर्या यह लाहनwest के भथ भल्यान का के आंटो से अमारे पाइर पीलर के एव खारें यह सिर बोले तो मांतेर का Galash तो बन गया की नहीं मंदिर? मातलब? लीज सी तीस इस पिलार पिलार तीस इस टेंपल टेंपल तीस गोल्डन कलाष गोल्डन कलाष ताल वास्तु मेडम अगर हमारा शरिर ठीक है तो हमारा घर ठीक रहेगा यह तो जीवन है तुहर ओके है ना हाँ ठीक है सुन मैं अपना घर किसी विदेशी लड़की को नहीं दे सकता है इस परदेशी लड़की का गैरेंटी आप उन लेता है अरे बहुत अच्छी लड़की है और बहुत अच्छा हिंदी बोलती है यू प्लीज टॉक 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 नामस्कार आप य क्यों बिल्कुल तुमारी ही तरा दो महीने पहले एक विदेशी पास वाली गली में रहने के लिए आई थी दो महीने वादो प्लेगरिंट हो गई पुलिस केस भी हुआ था बहुत परिशानी हुई थी मुझे ऐसी परिशानी नहीं चाहिए मालो अगर मैंने तुम्हें घर मैं तुम्हें कैसे मना कर सकता हूँ लेकिन एक शर्थ है पचास हजार एडवांस और पांच हजार किराया देना होगा हर महीने के एक तारी को किराया मिल जाना चाहिए यलो यह टोकन अभी रख लो ठानिया वाई थीक है हाँ वाई हुआ हाँ लिए हाँ तुमको ये देने के लिए था यह क्या है इस इस माइ स्ताल ऑफ वराईटे ओफ राईस इडली मुझे क्यो दे रहो दिसे वेरी कुड फर है बोडी का हर हिसम मजभूत जाएगा अफ्टर अफ्टर योगा यू एक इस राइस इली नेक्से दाककाण ऑके नाण्यूर थे थे प्रणी था से लिए अव्गूता प्रण्दक तेर्म ह्यूर थे था फो कर दो आफ कर दू एकिunt यूस्ट अलो हारे लारे ला हुआ हेलो हाई यह तो हर रोज कस्रत करती है यह बता हो कल वाला स्पेशल इडली कैसा लगा एक दम सूपर थी वो होट एनरजी आज तुम मैंने कल से भी ज्यादा वोर्क आउट किया सच में अर वो चटनी एक दम एक्स्तर ओर्डिनरी यह क्या बोल रही है इसने अडली बागेट उल्टा तो नहीं खोल था अज भी तुम मेरे लिए पार्सल लायो क्या है यह यह तो तुड़े स्पेशल है नवा डोसा वित मज़ेर चटनी एक दम कमाल का डोसा है पूरे बोड़ी में गर्मी बर जाएगी Great, first you eat then you tell the result. yeah sounds good. okay eat nicely. bye see me why प्रच्छ तुसिद खुरीगी ना तां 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 तेकेट हलो, पर्सो इदली, कल्डोसा, अज क्या लाय हो? इस पावरफुल ड्रॉमस्टिक संभार इस पावरफुल ड्रॉमस्टिक संभार पावरफुल टिकोई तर्फश उर्म सक्षरTu म फंदंध उर्मस्टिक खारच छिए तां उर्मस्टिक स्मेर कोश्नी कि फिर मैंने डोसे पर लिखकर वापस प्राई किया था उसका भी कोई फाइदा नहीं लेकिन कल मैंने एक इंगलिश पिच्चर में देखा कि एक हीरो ने रिंग को ड्रिंक में डाल कर उसको प्रपुस किया और वो सक्सेस भी हो गया उसी तरह आपन ने भी एकदम अला गंदाज अपनाया और रिंग को सामबार में डाल दिया लेकिन तुम तो सामबार के साथ वो रिंग भी गटागडगटक गई उमारे अंदर सारा से भी फीलिंग नहीं है अगर मुझे पासंद करते हो तो बडाली काहो एल ली डोसा पर लिखते रहोगे तो मुझे कैसे पात आच्छा लेगा कि तुम फियार कर्करते हो तूम जिस तेल मुझे मेले मै तुम्हे तब से पसंद करती हूँ तुम को जादू भी आता है क्या? तुम जिस तेर मुझे मिले, मैं तुम्हे तब से पसंद करती हूँ I love you, पिरंगी. I love you so much. Will you marry me? Yes, I love you too. Yes! वो बेचारा बैंक रॉबरी कैसे कर सकता है? ये हो ही नहीं सकता मैडम. सी ब्रो, तुम्हारी बात ना को समझ में नहीं आ रही है. उसने तुम्हें बड़े-बड़े होटल्स और रेस्टोरन्ट दिखा है, तो तुम्हें लगता है कि वो बड़ा आदमी बन गया है. उसने एक फिरंगी लड़की को घर दिलवाया है. तो इससे क्या वो इमांदर बन गया? जानते वो डॉलर्स और पाउंड की बात कर रहा है. जल्दी उसकी सच्चाएना तुम्हारे सामने आ जाएगी. फिर उससे मिलने के लिए न, जेल जाना पड़ेगा. चलती हो. हाँ, जाए, एक दमस्त थी. थांक यू, ब्रो. मेरे बेटे का बचपन से ही एंबिशन था कि वो पुलिस डिपार्टमेंट जॉइन करें. उसे ये भी पता था कि इसके लिए उसे बॉड़ी फिट रखनी होगी. और फिटनिस बनाय रखने के लिए उसने जिम कभी नहीं छोड़ा. अरे, मेरी चेंग! चौर! अरे, मेरी चेंग! सुलू, किसी चोड़ ने चेंग जबती है, और वह वो बेड़ी पार्क के तरब गया है? सुलू, कि अरे, मेरी चेंग जबता था कोई और चुराता ना तो हाथ में नहीं आती, लूटकी ले जाता इसे तुभारे पतीने से कितनी मेहनत से खरीदाओगा, अच्छा ये बताओ, तुमनों जॉगिंग क्यू करते हो अपना वजन कम करने के लिए और और जोगिंग जोगिंग ड्रेस में करने चाहिए और अगर जोगिंग करते वक्त इतनी मोटी सोने की चेन पहन कर भागोगी तो चोर तो चोर तो क्या कोई शरीफ इंसान होगा तो उसका भी इस पर ध्यान चला जाएगा और तुम्हें घलत फैम है कि पुलिस बचा लेगी हम सब सुरक्षित हैं तो यह फालतू का खयाल अपने धिमाग से निकाल दो नमूना देखा ना मुझे पकड़ भी नहीं पए हमें अपनी सुरक्षा खुद करने चाहिए इन मेंसे कोई भी बचाने के लिए नहीं आएगा आगे से ध्यान रखना यह हुई ना पार वेल दान सुपर आई लॉब यू अच्छू यह तो बिल्कुल पुरानी फिल्म के तरह हो गया चोर चेंचुरा कर भागता है और हिरो उसे जान पर खेल कर बचा लेता है लोग उसके लिए तालिया बजाते हैं लड़की खुश होके उसे गले लगा लेती है यह सारा नाटक पुराना हो चुका है हलो अंकल ऐसा कुछ हम तो पहले से एक दूसरे से प्यात करते हैं आप सबने अपने हाथों से मेरे बॉइफरेंड के लिए तालिया बजाएं तो मैंने खुश होकर इसे गले लगा लिया यह चाहती थी मैं जल्दी सबना वाम-प खत्म कर लो एसलिए अच्छा एक काम करो अब घर चाओ और जल जादियों का मॉसम है हम भी शादी कर लेते हैं देखो यह तना असान नहीं है मैंने पापा से वादा किया है कि जब तक मुझे पुलिस की नौकरी नहीं मिल जाती मैं किसी और चीज के बारे में नहीं सोच आप जैसे तुम्हारे पापा तुम्हारी नौकरी के लिए चिंत कैसे देखो क्या है मेरे पास बहुत बड़ी जुबान है और देखते देखते अब टालेंटेट हो गई है इन दोनों को मिक्स कर के कुछ न कुछ कर ही लूँगी फिर तुम्हारे पापा को नहीं उनके पापा को भी मैं संभाल लूँगी देखो तुम्हें करना है तो करो लेकिन ध्यान से हां क्या आपके घर में मसाले है तुम कॉन हो मैं हूँ करनाटा की सबसे फेमस अंकर जान भी यह है बुलिट प्रकाश, यह है सादू को केला और यह है चिको चिकाना हम लोग QTV से आए है आपके गर में कोई महिला है नहीं आई आपके गर पर पहली बार को को दिखाते हैं अच्छा फिर तो तुम्हें अपने शो का नाम देयर होम फूड रख लेना चाहिए यह अवर होम फूड कैसे रखने हैं सही का अंकल लेकिन हमारे पूरवज भी तो अपने गेस्ट के घर के खाने को अपना समझकर ही खाते थे हम भी बिल्कुल वही करते हैं हम जब भी अपने प्रोग्राम के लिए किछी के घर जाते हैं तो उसे अपना ही घर समझते हैं इसलिए हमने इस शो का नाम रखा है आर होम फूड यह भी तो मेरा ही घर है ना मतलब होने वाला घर क्या कहा तुमने कह रहे थे कि जैसे कि इस घर में कोई महिला नी है तो खा कर सकते हो लेकिन मसाले एकदम सही होने चाहिए कह देता हूं क्या पात है अंकल बिलकुल सही कहा हूं हंड़ड परसें राइड बता नहीं क्यों अंकल यह सब मतलब यह किचेन आप यह गाजर यह सारी सबजिया इस बहुत खास लग रहा है इसलिए मैंने सुचा है कि मैं आ हमारे इस हास शो और होम फूड में स्वागत करती हूं अंकल क्या आप गाजर का हलवा खाने के लिए बिलकुल तेयार है हाँ बिलकुल रेड़ी लेट्स टार्ट कढ़ाई को पर ग्यास को जलाओ उसके बाद गाजर को कीसो अंकल आपको डायबेटीस तो नहीं है ना हंड परसेंट ने फिर तो इसमें एक और चमचीनी सरू डालूंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों हमारे देश बनकर तैयार है तो आज के शो और होम फूड की स्पेशल देश है गाजर का हल्वा रेड़ी टो इट अंकल यह तो बहुत ही बढ़ी है यह बिलकुल वैसी ही बनी है ज आज के शो आवर होम फूड में मेरे बेटी ने जो गाजर का हलुआ बनाया है वो बहुत ही सुपर है बहुत ही स्वाधिस्ट है सुनो बेटी तुमने हलुआ बहुत अच्छा बनाया अधा इंक्यू अंकल लेकिन आपने इस शो में मुझे अपनी बेटी कह दिया है क्यों बेटी जब तुम इस घर को अपना घर संबझ सकती हो तो मैं तुम्हें अपनी बेटी कर नहीं समझ सकता एक बाद बताओ तुमहारी शादी हो गई क्या एक बिनिट अंकल मैंने पाक अप कहा था तुम सबको तो अब जाओ ना यहां से अच्छलो अच्छ आप क्या रहे थ मैं अभी शादी करने के लिए तयार नहीं हूँ अंकल सुरो बेटी मेरी सला है कि लड़कियों को सही वक्त पे शादी कर ही लेनी चाहिए मैंने तो फैसला कर लिया है हमारे घर में बहु बनकर तुम ही आओ मुझे ऐसा लगता है कि पहले आपको अपने बेटे से पूछना चाहिए अंकल अगर वह हां का है तो आप मेरी फैमिली साकर बात कर लीजे पेटे को दिखाने के लिए तुम्हारी एक सेल्फी ले सकता हाँ शूर बेरी मॉडर्न अंकल हाँ हाई पापा इतने घौर से फोन में क्या देख रहे है पापा अज घर में इतनी अच्छी खुश्बू कहां से आ रही है अच्छा सुनों बेटा आ बोलिये कभी-कभी हालात के हिसाब से हमें अपने वादे तोड़ने भी पड़ते हैं और इसमें कोई बुराई नहीं है क्य बहुत अच्छा है हाँ जिस लड़की ने हलुआ बनाया है वो इससे भी अच्छी है उसके हाथ का हलुआ खाकर तुम्हारी मा की याद आ गई बिल्कुल क्यों पापा नई मम्मी ला रहे हो क्या अरे चुप मजाइक करता है बाप से अरे वो तो अपने क्यू टीवी के शो अवर होम फूट को शूट करने के लिए थी बहुत खुबसूरत है बहुत ही प्यारी बच्ची है वो बड़ों की इसत करना जानती है रेस सेंस भी अच्छा है उसे देखकर मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे घर की बहु मिल गई हो कोई टीवी वाली यहां खाना बनाने क्यों क्या फेक रहे हो पापा देख लो मैंने उसके साथ सेल्फी भी लिए यह आई थी हैसे तो मैं जानता हूं जानते हो यह तो बहुत फेमस है पापा मैंने आज तक आपका कहां कभी टाला है क्या अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं मान लेता हूं ठीक है तो मैं फोन करता हू ठीक है पापा, आप बात करो, मैं फ्रेश होका राता हूँ अलो अरे, तुम दोनों कम से कम मेरी तसल्ली के लिए तो बात करो पहले आप शुरू कीजिए पहले आप करिये ना नहीं, पहले आप कीजिए आप टीवी पे जो बोलती है ना मुझे बहुत अच्छा लगता है थांक्यू, वैसे सिर्फ टीवी पर ही नहीं, असल जिंदिगी में भी अच्छा बोलती हूँ और आपने तो अपने आपको बहुत रखा हुआ है कौन सा जिम? एगल जिम कौन सा? एगल जिम आपके, पापा, मैं तयार हूँ अंकल, मैं भी तयार हूँ लेकिन मैं तयार नहीं हूँ लेकिन क्यों? तुम दोनों जब अलग अलग थे ना तब ही अच्छे थे, मुझे नहीं लगता तुम दोनों की जोड़ी बन गई तो सुक से रह पाऊगे इस शादे की ज़रुवत नहीं है, I'm sorry, बेटा, मुझे अक्सोस है कि मेरी वज़े से तुम्हें ये सब देखना पड़ा अब तुम जा सकते अब एक सब, पापा, कुछ बात करनी है तुम दोनों एक दूसरे से पहले से प्यार करते थे और मुझे बेवकूप बना रहे थे ऐसे क्यों घूर रहे हो बता है ये लड़की जो टीवी पे देख रहे है हमारे घर में भी शूट करने के लिए आई थी बहुत अच्छी लड़की है माना की लड़की बहुत अच्छी है लेकिन तुम क्यों घूरे जा रहे हो इसे यार मैं आरजुन की शादी इससे करवाना चाहता हूँ सुनो आज के बाद इसकी चिंता करना छोड़ दो क्यों कि तुम्हारा बेटा और ये लड़की पहले सही आपस में प्यार करते हैं तो अर्चुन तुम्हें क्या था कि मैं इतनी प्यारी सी बच्ची को अपने घर की बहु नहीं बनाऊंगा इसका मतलब आप तयार है पाबा बिलकुल तयार हूँ मैंने तो पहले ही तुम्हारी शादिय के सपने सजा लिए हमेशा सुखी रहा है थैंक यू पाबा मस्त लव स्टोरी है मेरा बेटा बहुत ही अच्छा लड़का है मैडम वो भला बैंक लूटने जैसा घटिया काम क्यों करेगा यह मत सोचे कि मेरा बेटा है इसलिए उसका साथ दे रहा हूं आपको एक घटना बताता हूं पता है कल मेरा इंटर्व्यू है इस दिन के लिए मेने कितनी महनत किय है अब जाकर वह मॉका आया अच्छो मुझे अच फिर से शंकर SAR की फिल्म दिखा रहे हो तुम हमेशा इनी की फिल्म मुझे क्यों दिखाते हो तुम मुझे ये फिल्म 15 बार दिखा चुके हो अब मुझे ये फिल्म नहीं देखनी सुनो अगर करनाटक का हर पुलिस वाला इनकी तरह काम करने लगे ना तो लोग हाकी की इज़त अच्छे से करने लग जाएंगे जब भी वो कोई केस सॉल्ट करने के लिए एंट्री लेते हैं वेरे बदन में करंट करंट दोड़ने लगता है हम जैसे लोगों के लिए सूपर इंस्पिरेशन है शंकर सर उनकी फिल्म को दो बार देखो या पचास बार देखो उनका मजा कभी कम नहीं होता बढ़ता ही जाता है आज यह पिच्छर देखूंगा और कर इंटर्वी दूंगा और देख लेना तुम हंड्रेट पसेंट पास हो जाओंगा क्या करती हो बहुत अच्छे अच्छो तो चलो आज यह फिल्म हम शंकर सर के लिए देख लेते हैं चलो यह हुई ना बात चलो तुम जैसे घटिया लोगों को तो यहां से पाहर निकाल शंकर सर की एंट्री है अच्छो कोई मिझे पीच्छे से चूँ रहा है थैंसे लगया होगा भैश्य यह मुझे जान बुझ और छू रहा है जिए और बहोर कह रहा है जॉलेश्चछ लगने लगानी के क्त लगाने की जोरत है अने खोल ह्यां माली लगाना है जैसे लगाना है बॉस मुझे तो पता ही नहीं था तुम इतने अच्छे आद्मी हो बॉइफ्रेंड हो तो बिल्कुल तुम्हारे जैसा होना चाहिए जा चुक्या अच्छो बॉइफ्रेंड हो तो कि अ क्ज्छो बॉइफ्रेंड हो थाई भुठ शो बहुठ भुठ बुठ वख्रेंड हो हुआ बहुआ है अच यह देखिए और मुझ पर वार भी किया यह देखिए ए छोड़ेगा ना इत्तेरे को अच्छू चलो मेरी बेटे ने सिनियर पोलिस ओफिसर का काम किया था मैडम पूलिस ट्रेनिंग में ना हमेशा सबसे पहले यही चीज सिखाई जाती है कि एक क्रिमिनल की तरह सोचो क्या है ना पूलिस क्रिमिनल को तभी पकड सकती है जब वो उसकी तरह सोच पाएगी तुम्हारे बेटे को बहुत अच्छी ट्रेनिंग मिली है लेकिन रास्ता गलत पकड़ा है उसने मैं साबित कर दूंगी कि वो क्रिमिनल है जाएगा गाड़ी निकालो ओके मैंडम क्या है ये टू कॉलर पर देवी का नाम दिखा रहा है तुम्हारी कोई नई गल्फरंड है क्या मैं तुम्हें श्राप दे दूँगी या मेरी जुबान बहुत कंदी है मेरे कहने पर की देर है जिन्दगी तबा हो जाएगी समझा हलो मैराम नहीं देवी बोल रही है उसकी ब बात नहीं करेगा तो मेरे जैसे लड़कियों का क्या होगा जो उसके जैसे आदमी से प्यार करती है आप बस बताओ कि वह कहां पर है मैं अकल थिकाने लगाती हूं अच्छा एक काम करो तुम फटा फटना रॉयल मॉल के आइसक्रिम पालर में मिलो हलो कैसी हो अरे माडम व नहीं के अज़े जी बोला था बैठो सिट बेभी सिट बेभी एवी सिट बेभी सिट शिट दाउन बेभी एक स्ट्रोबरी और मेरे ले लेग चोलेट लाए अर मेरे ले दो मंगोवाई एक बनाना विध आइसक्रीम एक तूटी-फूटी विध चोलेट सॉस बस कीतना एफ आइस्क्रीम है, लंच नहीं, इसके लिए भी वही लाना, थोड़ा ज्यादा, हम्, पाँच दिन, एक रॉबरी और बारा करोड कैश, तीन चोर, उनमें से तुम्हारा बॉइफ्रेंड, मैडम, ये क्या कह रही है, राम जेल में है क्या, नहीं तो, रॉबरी के जुर्म में उ वो तो बहुत ही स्वाभी मानी है, अपने खर्चों के लिए भी वो अपने परिवार के किसी भी सदसे से बिलकुल पैसे नहीं लेता, इतना ही नहीं मैडम, जब भी उसे पैसों की जरूरत होती है, तो वो अपने इलाके की औरतों को होम साइंस के ट्यूशन्स देता है, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग, हलो, मिस्टर, जी, पर दियान दो, एक मिनिटा, यह आप क्या कर रही है, यह क्या है, वेट 52, ब्राउन आइज, उम्रतेज, हाइट 5.6, बोड़ी साइज 31, 24, 36, अब मेरा रंग, तुम्हारे साथ खड़े होने के लिए, मुझे इस से ज़्यादा गोरा होने की जरूरती नहीं है, कलर ओके है, अब मेरा ड्रेसिंग सेंस, बैंगलोर में जीन्स, टीशिट और शॉट्स पहनती हूं, गाउ में साड़ी, लहंगा और चुन्नी पहन लेती हूं, गोआ जाती हूं, तो बिक्नी, कोई भी ड्रेसो मुझ पे स करवा दूंगी, समझ गए ना, बाई, अब जाओ, लगता है यह पागल है, आप सब लिखे, करवा बादी हूं, बादी हूं, गए बादी हूं, टीशिट घड़ाए यहां, टीशिट पहां गप सब लिखे, हाई कैसे हो मैंने जो साथ दिन का वक्त दिया था वो खत्म हो चुका है तुमने क्या सोचा है यही कि अच्छा एक मिनिट हाँ देखो मैंने जब प्रपोस किया था तब 52 kg की थी और अब 48 की रह गई हूँ पता है चार किलो कम हो गया है मेरे सारे शरीर में अलग अलग तरह के बदलाव हो रहे हैं खाने का तो बिल्कुल भी मन नहीं करता है जहां जाती हूं तुम ही दिखाई देते हो और यह सारे चेंज मुझे परेशान मत करो अब जाओ यहका है तो मुझे तो लगता है मुझ मैं ही कोई डिशेक्त बस मेरे साथ चलो यही बाग तुम मुझे कहना है कहां चलो अरyu कहां चलो मेरे साथ लिकिम कहatan तो तुम्से प्यार नहीं कर सकते कम सकंभी मधब देख के रहो चलो भी अरे आओ लक्षमी आज सोमवार है तुम गेंदे के फूल चड़ाओ और शिवजी के पूजा करो ओए ये सारे फूल अब मेरे कोई काम के नहीं रहे मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं है ये राम मेरा प्यार और इसने मुझे रिजेक्ट कर दिया है उ मैं इसके लिए यहां आकर पूजा के लिए पूरे तीरा सो रुपए खर्च किया है मुझे वह पैसी वापस चाहिए देखो बेटा इस लड़की ने तुमारे नाम पर इत्मा पैसा खर्चा किया टाइम इन वेस्ट किया इसको हां क्यों नहीं बोलते मुझे मुझे माफ कर तुमें और क्या करूँ मेरे साथ एक और जगह चलो ना उन्हें सब कुछ बताऊंगी कि तुमने मुझे से क्या गाया फिर चले जाना अब मैं कहीं नहीं आओंगा चलो ना आखरी बार इसके बाद मैं तुम मुझे वादा करो कि तुम मुझे कभी नहीं मिलोगी तो चलो यह कौम सी जगह है मेरा घर है आओ ना अरे इतना क्या डर रहे हो चलो भी तो कहां गई थी कितना वक लगा दिया मा मैंने बताया था ना कि मैं लड़के से प्यार करती हूं यही वो लड़का है मान गया क्या मुझे ऐसा लगता था कि मान जाएगा पर नहीं मान रहा है इस इसके बाद अब जब मेरी शादी इस लड़के से हो जाएगी और किसी ने बता दिया कि मैं इसे प्यार करती थी तो मामला बिगर सकता है इसलिए मैंने सोचा कि यह अपने ही मुझे सब कुछ बता दे इसलिए यह यह इसे बता दो कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते उसके बाद में इससे शादी कर लेती हूं बताओ इसे अरे अब खड़े-कड़े मुझ क्या देख रहे हो थुफ आई लव यू फिर से कहो क्या का तुमने आई लव यू सच में सर खड़े हो जाओ बुरा मतमानना मैं भगवान से दुआ करूंगी कि आपके बेटे की शादी मुझ से भी अच्छी लड़की से हो जाए आप यहां अपना वक्त खराब मत करो आप जा सकते हैं फिर से कहो ना क आप यू हिंदी में का ना मैं तुम से बहुत बहुत प्यार करता हूं यह बात तुमने मुझे मारा क्यों रोड पर एसी हरकते कर रहे हो शर्म नहीं आती है क्या मैंने अपनी प्रॉपटी को छुआ कुछ गलत किया देखो हर चीज की लिमेट हो ठीक है तुम अपनी हदों प्रॉपटी कर लेते हैं वो तो जानृ करते तुम जानृ क्या अइंदा रोड एसी हरकत कि अच्छा नहीं होगा थोडी चर्म कियाओ हो क्यों में तुम्हें काफी वक्त तुम मुझे कुछ जादा ही बोल रहे हो ठीक है जादा बोल रही हूं हूं पर लटो तो छोड़कर चली जाओंगी जाओ कि निकलो जा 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 आगेबर निकल दो भुछ तो भी निकल मुझे उस लडाई के बाद बहुत गुस्सा आया था और मैं वहां से घर चली आई उसके बाद आखरी बार आपके फोन से कॉल आया था मस्तना ही माडम इसके बाद तो सब्सक्राइब कर दो इतना स्पेलिंग मिस्टेक्स पहले सीधा तो पकड़ बाद में पड़ भाई तुम इंगलिश पड़ सकते हो क्या यह लोग हमारा नार्को टेस्ट कर वाना चाहते है उसके लिए साइन कर नार्को टेस्ट है क्या मतलब हो इसका अरे सच बोलने का इंज तो हमारा तिमाग इनके कंट्रोल में आ जाएगा सारा का सारा सच तुरंती बहरा जाएगा पता है तेलगी के साथ यही टेस्ट किया गया था और उसके बाद ही पुम मर गया हमारी तो अभी शादी भी नहीं हुई तो हमारा नार्को टेस्ट करके हमसे अब कॉन साच उगल अगर तो यह बत तो सारी दुनिया को पता है मैडम आपको भी तो पता होना चाहिए मैडम क्या रहता ताइगर दारुपीनी के बाद सब लोग सच बोलते हैं क्या कल मैने भी तीन पैक लगाए थे उसके बाद जो बीवी के सामने सच निकला नहीं मैडम अगर ऐसी वात है तो जा माल ले करा ओके मैडम मैडम औरेंज फ्लेवर ना ओरेंज तुझे तो मैंना ए सुन औरेंज फ्लेवर लाना ओके मैडम एक तो इन्हें मुप्त की दारु पिला रहे है उसमें भी ने अपना फ्लेवर चाहिए तूँ शांती से पैढ़े रहा है मैडम परमिशन दे कैने मैडम मैडम क्वत्nej का शुरू बैचाव मैडम कि आपको कुछ बताना ऑै क्या रहे पहला पैक पीने के बाद आम लोग अपने आपको हिर देंके और दूसरे पैक के माद ना हम सामने वालों को गालिया थेते हैं ãy subscribe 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 definitely प्रेंड्स चेर्स तुम्ने तो गाल था कि तुम दोस्त नहीं हूँ अब दारू मिलने के बाद हम सब दोस्त बन गया मैडम आपके लिए भी चेर्स मेडम चेर्स बोलो ना दे चेर्स हाँ हिए मैडम पेबनमर का पापी हू मुझ जैसे आपी को दर्ती पैर någonे का कोई अग नहीं हम जैसे पापीों को थो चिलु बर पानी में डूब के मर जाने चाहिए और अगर नहीं हैन्से लोगें ए ट्राम में पानी भर वर उसी में डूब जाने चाहिए हम जैसे लोगों क मुझे ऐसे गूर गूर के क्या देख रहा है कुछ नहीं मेडम काश आपकी उम्र बीस साल की होती तो सुचो क्या होता मेडम क्यों रहा है आप डिक्टो फिल्मों के हीरोईन की तरह लगती मेडम और मैं आपका फैन होता मेडम आप जिम भी जाती है क्या मेडम हम क्यों बे आपकी तांगे बहुत मजबूत है तांग थेंक्यू मेडम मेडम यह तीसरा पैगे प्लीज मेडम हम लगाई जाए तुम लोग इतना चुपकियो बेटे हो यार अब तो आमने तीन पैग पी लिए आप तो मैडम के सामने सच बोलत हो अबर जबसे तू जिन्दगी में यह जिन्दगी की बाट लग लग ग trat और जब से तुम जिन्दगी में आयों, तब से मेरी जिन्दगी पूरी हराम हो चुकी है ए जी बड़ा सांबार, रोट पर इतने सारे लोग थे पता मुझसा ही पूछना था तुझे तुझे पता क्या पता, मेरा ही पता बदल गए मेरा मारूंगा, मैने तुझे पता पूछा था पता कर तुझे चले जाना चाहिए था था तुझे कर दो कार मेरे बैटने के लिए किसने बोला था यह यह लोग ना इसे कुछ भी नहीं बताने वाले, इन लोगों को वोड़ा दंडे लगाने पड़ेंगे ही हैं सबको अलग बिचाना कला के पूछती हो इतने से मेरा क्या होगा जैसा आप लोग सुछते हो ना दारू पिने के बात कोई सच नहीं कहता हम तो बस वह ही कहेंगे जो दारू पिने पेसले सुछा था सबको शच हो रहा है कि हम तीनों के बीचे कोई ना कोई सच ज़रोर शुका हुआ है यह तो बिल्कुल 100% सच है हम तीनों के अपनी अपनी असली कानी कुछ और ही है और वो कानी है हेलो हाई बटो क्या बात है बहुत खुश लग रही है आज मेरी योगा ट्रेनिंग पूरी हुई वान वीक में सर्टिफिकेट मिल जाएगा सूपब आखिर तुम योगा टीचर बनी गई हो मैं अपने कंट्री में जाकर योगा टीचर बनने की सोच रही हूँ तुम भी मेरे साथ चल सकते हो मैं वहाँ क्या करूंगा मैं तो एक होटल खोलने की सोच रहाँ और पिर सेटलो जाओंगा तुम मेरी कंट्री में भी कर सकते हो इंडिन योगा स्कूल टेस्टी साथ इंडियन खाना हैना कमाल का बिस्निस आइडिया ौ। तुमयाद एक तुम सही है तो क्यू नां लोग अगले हदे ही चल्ले कही है इतना लेट का ही छो में पासपोर्ट की ज़ड़ेगी है थुमार बशस्पोर्ट झाहिझआ यह। बहला यह तुबया पैले अप्लाई करो उसका प्ल्या अप्लाइ करो बेले बाइक शुरू खारो येलो पासपोर्ट बनवाने के लिए डॉकुमेंट लिस्ट हम आइडी कार्ड रेशन कार्ड मार्क शीट बैंक पासबूक इन में से आपन के बस कुछ भी नहीं है सर क्या कोई भी डॉकुमेंट नहीं है मतलब तुमारे जिंदा होने का कोई क्यों नहीं कर सकते तो क्या अभी आपन ये डॉकुमेंट नहीं बनवा सकता क्या क्यों नहीं वो तो हमारे हाथ में है देखो उसके लिए तुम्हें पैसे खर्च करने होंगे इसमें पैसा कितना लग जाएगा एक मिनिट हम इसकाउंट और मेरी फीस और जिस्ट मिलाने के सारे कार्ट बना दूंगा अधार कार्ट पैन कार्ट वोटर एडी राशन कार्ड और तो और विजिटिंग कार्ट भी बना दूंगा अरे तुम जैसे लोगों के वज़े से आतंगवादी जिनकी कोई पाइचान नहीं होती है भारत में आकर ब्लास्ट करके चले जाते हैं स पैसे हैं तो बात कर यह तो निकल यहां से सर बैठिये थांक्यू सर आपकी फाइल और फिटनेस हमें अच्छी तरह से पता है यह लीजिए पहले इसे देखिए सर मुझे तो कुछ समझ में नहीं हा रहा है समझना क्या है बैंगलूर के किस-किस पुलिस टेशन में वैकेंसी खाली है और हर एरिये के पुलिस टेशन का रेट इसमें लिखा हुआ है आप बताए कौन से एरिये में जाना है आपको हम समझा देंगे कि आपको हमें पैसे और कैसे देने हैं? सर, मैं बच्पन से के मांदार पोलिस ओफिसर ही बनना चाहता था इसलिए दिन रात महिनत करके मैं फॉस्ट आया हूँ एक बार फाइल तो देख लीजिए हमें फाइल देखने की जरुत नहीं पड़ती है सर, इतने बड़े बड़े अफसर होकर आप लों गुझ से रिश्वत मांग रहें यह गलत है ना सर? हमें भी यह पोश्ट पैसे देकर ही मिली है जैसे हम अपने पैसे रिकवर कर रहे हैं आप भी आराम से करते रहना दो साल में आपके पैसे डबल हो जाएंगे अपना हिस्सा अपने पास रखके बाकी के पैसे उपर के अधिकारी लोग को दे देना तुम्हें कोई परेशान नहीं करेगा और तो और कोई ML या MP अपनी बेटी की शादी आपके साथ करवा देगा आते वग जो सलाम ठोका था मैने तुम ने तो सीटी में बहुत ही बढ़िया नंबल लिया है इस कॉलेज को तुम जैसे स्टुडेंट्स की जरूरत है थांक यू सर थांक यू सो मच सर तुड़ी आम फिलिंग वेरी हैपी सर मैं कल से जॉइन कर लूँगा जाने से पहले अड्मिशन की सारी फॉर्मलिटी स्पूरी करके जाना ओके सर थांक यू सर 75 लाग तुम्हें बिल्डिंग डोनिशन के लिए जमा करना है 75 लाग सर लेकिन फीज तो 3.5 लाग है और मेरी तो मेरिक सीट है वो 3.5 लाग तो इस गेट से अंदर आने के लिए हैं बेटा ये 75 लाग इस हाई टेक बिल्डिंग में बिठा कर तुम्हें एक डॉक्टर बनाने के लिए है यहाँ एक से एक एक्सपिरेंस प्रोफेसर्स हैं हाई टेक लाब है यहाँ इंटरनास्न स्टान्डिस के सारे एक्विपमेंट्स है हर एक कमरे में एर कंडिशन लगा है तो 75 लेक्स तो बनते हैं ना तो क्या मेरी मेरिट सीट की यहाँ कोई वैल्यू नहीं है सर बिल्कुल है जी इसलिए तो तुमसे सिफ 75 लेक्स मांग रहा हूँ एमेले का बेटा बाहर बैठा हुआ है और वो पूरे डेड़ करोड देने को तयार है तो ऐसे भी मेरे भी कुछ एथिक्स है अगर तुम्हारे जैसा होनहर बच्चा डॉक्टर बनेगा तो यह हमारे कॉलिज के साथ साथ सोसाइटी के लिए भी अच्छा होगा इससे ज्यादा मैं तुम्हारी कोई और मदद नहीं कर सकते नहीं आप इसे हेल्प नहीं कह सकते आप हेल्प के नाम पर चोरी कर रहे हैं हेलो मिस्टर फूचर डॉक्टर मेरे पास तुम्हारा भाषन सुनने के लिए वक्त नहीं है अगर पैसे हैं तो डॉक्टर बन जाओ नहीं तो यहां से बाहर जाते वक्त दूसरे कैंडिड़ेट को अंदर भेज देना यूँ में गोनाओ प्लीज इस देश में इमानदारी और इमानदार लोगों की कोई कदर इच नहीं है एंड़ेड परसेंट करेक्ट ब्रदर इस देश में इमानदारे की कोई कदर नहीं करता इस ने गलती की फिर टीवी पर इंटरव्यू दिया और सेलिब्रेटी बन गई अब उसकी लाइव सेट हो गए बहले यह लोग बैंडेश बांदे का पैसा लेते थे लेकिन आप रिबिन काटने का पैसा लेते हैं अब तो पैसा और स्टेटिस दुनों का रूप बदल गया मतला बोले तो गलत काम करने पर लेवल बदल जाएगा क्या तू कैसा अदमी है एकसेंबल तिरे आखों के सामने पड़ा है और अब कितना लेवल बदलेगा तू अगर टीवी पर आना है तो मायका की तरह फेमस होना होगा एक बार सेलिब्रेटी बन गया तो पर जो मन में सकता है अरे सूपर ऐसे हमारे लोग भी खोश हो जाएंगे बस इतना इजना तो चलो आप उन भी सेलिब्रेटी बन जाते हैं बास हलो सेलिब्रेटी बनने से पहले फेमस होना ज़रूरी है ऐसा क्या तो फेमस बनने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा हमें कोई गलत काम कर क्षटी बचाहिन के लिए अपे अगर तुम दोनों कर सकते हो तो मैं तो हन्रेट पसंट कर सकता है सच में वह साथ में ने बोला था कि आप वो इंडियन है इच नहीं तो अगर आपुन गलत काम करेगा तो ठीक है लेकिन तुम दोनों काहिको करोगे सुनो मैंने दिन रात पढ़ाई करके और कड़ी मैनत से सीटी में फर्स्ट रंक लाई है लेकिन वो लोग एडमिशन के लिए मुझसे 75 लाक्स मांग रहा है अरो सुबा जल्दी उठता था कि अपने शरीर को फिट रख सको लेकिन उन्होंने हर एरिया की जॉइनिंग का फिक्स रेट किया हुआ और उसके पैसे मांगे इस वकत आपन तीनों एक ही रास्ते पर है और प्रोब्लम भी यही है सारा परेशानी का जड़ी पैसा है पैसे से आखे तो सार है प्रोब्लम साब में यह पूरी इस्तमाल करना होगा मay guitar को में ढूंट का सुझसuma करना ही होगा तो इस को इस तो में पर कौन सा गधत कम किसी का मर्डर करे क्या मुद्र है मर्डर केस में अंदर गए तो जल्दी बाहर नहीं निकलेगा कुछ और सूच है कुछ आर रिप कैसा रहे गा तु अर्ण ऐसे काम हमारे लिए नहीं है कुछ और सोच ना अब I को तूम दोनों को ढुंहीं लगने लाय mail एने करने का ओंव आकल करने का आम अमरे अधिर में प्रोब्लम के बीछeln Moore विए जबंवो यकल शाभी प्रोब्लममे की वजास है यज मैसा है पैसा ही कारण नव पैसा शालेट्वर पैसा होना जाये पैसा पैसा है काहाँ पैसा है पैसा है काहाँ बैंक में तो मेरे पास एक सॉलिड आइडिया है क्यों हम चीनों मिलकर एक बैंक लूट ले और लूटा हुआ पैसा है न हम अपने पास ही रखेंगे पुलिस हमें ढूंडते हुए आएगी और हम खुबल कर लेंगे कि बैंक हमने लूटा है आइडिया तो अच्छा है लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आदी के हम सही कर रहे है या फिर बहुत ज्यादा भावक हो गए वन मिनिट इसके लिए भी मेरे पासे का इडिया है क्या है क्यों एसे आदमी से पूछे जिसने पीना और इस दुनिया में इसा कौन है जिसने नहीं पिये आप उनकी ना एक गर्फ्रेंड है उससे जाके बूचता हूं क्यों वह अगर तेरी गर्फ्रेंड हो सकती है तो क्या मेरी नहीं हो सकती है मैं अपनी वाले से पूछूंगा मैं उससे नहीं दरता हूं पूछ ना पूछ हेलो मैं थुम Sizमारी केसांग नहीं अब हहां ग Kerry इसलो हूं मैं आधी बिलकुल नहीं आओगी अच्छ दो फिरये काम करो तुम आहीं पर रो में थे आख अँडा हूँ नहीं नहीं तुम भहीं पर रहो मैं आती हूँ मुझे तो समझे नहीं आता कि यह लड़कियां कभी हार क्यों नहीं वानती ए इतनी रात को क्यों आए तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या अब देखो मेरा पास पैसे है नहीं इसलिए यह दुनिया ना मुझे इज़त दे रही है ना कोई जॉब दे रही है मैं कंगाल अरे तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है प्लीज इस बारे में बिल्कुल मत सोचो यह फिरंगे अपोना तेरे साथ शादी मनाएगा और जिंदा के बार तेरे साथ रहेगा इसलिए तुम्हे मेरा साथ दिना चाहिए क्योंकि तुम मेरी लाइफ पार्टनर हो तुम्हे मे जाने से पहले एक चोटी सी पपी चाहिए ओई चल निकल यह कोई नहीं देख रहा प्लीज एक चोटी सी पपी देदो ना तुम्हारा क्या जाएगा अब मुझे लग रहा है कि हमें बैंक नहीं लूटना चाहिए और अगर बैंक लूटा तो हमारा क्या होगा अगर पकड़े गए तो सारी जिन्दगी बर्बाद हो जाएगी अरे ऐसे कैसे जिन्दगी बर्बाद हो जाएगी एक बात समझ लो यह रॉबदी पैसों के लिए नहीं है हमें अपनी प्रॉब्लम्स दुनिया को पता नहीं है जिसके लिए हमें मीडिया की जरूरत पड़ेगी अगर हम चाहते हैं कि वो हम तक आए तो हमें ये करना ही पड़ेगा क्या कहते हो सही कह रहे हो चल बात तो तू सही कर रहा है कर डालते हैं हले ही चाहिए कुछ भी हो जाए करने का चीर्स चलो करते हैं ये भगवान हम एक बैंक लूटने वाले हैं हम बैंक लूटने वाले हैं हमारे काम में हमको सफलता देना भगवान हमारे उपर दया करना हम जो भी कर रहे हैं गलतिरादे से नहीं कर रहे हैं पश्षिवाया आय कि इसे पॉली मार दूगा दोगा जैसा पूल रहो है कर पूलिस को फोन लगा नहीं सर को बनुरेता हूं वह लोग खोल देगा जेता चाहे पैसा लेकर जाए आप लोग मेरी जाल मकसिए अपर फेरे ०ेजू पहल नहीं ही काषीर हूँ है चलना पूलिस को फोन लगा हलो, पुलीस कंट्रोल रूम हलो, सोमराज पेट लक्षमी कॉपरेटिव बैंक में लूट हो रही है सर आप कौन बोल रहे हैं सर मैं बैंक का कैशियर काशीनाथ हूँ लोकर की चावी इसके बास है सर मेरे पास है, सर लोकर के अंदर हो या बाहर बाहर हूँ सर, यहां पर तीन चोर घुस आये हैं सर अभी वो का हैं मेरे सामने कड़े हैं सर कुमारे सामने, दिखते कैसे हैं सर, एक जाबाज है, एक हैंसम है और एक खत्रो का खिलाडी है सर अच्छ ऐसी बात है, तो मेरे सामने भी कॉमेडी किंग, ट्रेजडी किंग, एक्शन किंग बैठे हुए हैं अबे बेवाकूफाद में, यह सौ नंबर पे फोन लागा के आगे से कॉमेडी किया ना तो तेरे खर में खुषकिया, एक्शन करूँगा, कि तरे लाइफ ट्रेजडी हो जाएगी, चला, फोन रख, दिमाग खराप कर दिया सर, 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 रुकिये, सर, सर, क्या हुआ उनने, जल्दी बोलना सर, उन्हें लगा कि मैं कॉमेडी कर रहा हूं, सर, क्या, क्या बोला, कॉमेडियन, हाँ, सर, सर, आपकी तो उमर हो चुकी है, पेरी तो शादी भी नहीं हुई, इन्हें चितना पैसा चाहिए ले जाने दीजिए, सर, ये रहा लोकर, अंदर बारा करोड है, क्या चाहिए ल प्लीज, सर, मुझे कुछ मत कीजिए, सुनना, आज सक हमने इतना पैसा कभी नहीं देखा, चलो कम से कम एक बार देख तो लेते हैं, हाँ, सर, आप ये सब ले जाहिए, और मुझे घर जाने दीजिए, सर, प्लीज, इतना सारा पैसा, इतने सारे पैसे का करेंगी क्या, सुनो, इतना सारा पैसा हम गार लेकर नहीं जा सकते हैं, यहीं खड़े खड़े देखते हैं ना, थोड़ी दिर में पुलिस हमें पकड़ने आ जाएगी, और हमारा काम भी हो जाएगा, बे, चुपकर यार, अबे, फ्यूचर में इतना कैश हम कभी देख भी नहीं जलती तो करी रहना है, तो क्योंना थोड़ी सी बड़ी गल्ती कर दे, अगर उन्होंने हमारा पीछा किया और हम पकड़े गए तो केस और भी मजबूत हो जाएगा, हम और ज्यादा फेमोस हो जाएगे, और वैसे भी आज फ्राइडे हमको कैश को ऐसे छूड़ना नहीं च सारह पैसा इससता फंदी, सारह बढ़ो से निकल, उपर से निकल, सारे, और उपर से निकल, सारे, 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 तूर। अच्छो, मैंने तो इसलिए हां काहा था क्योंकि तुमने बहुत बी रखी थी, तुमने तो सच में बैंक लूट लिया, इस क्राइम के लिए तुम हंड़ेड पसंट जेल जाओगे, इन में तो दिमाग है ही नहीं, तुम तो अपना दिमाग चला सकते थे, तुम्हारे अंद बिद में तो सब के सब आइं छियल Зरे ंखे ए तुम होगा कि सुच क्या तुम्हों ने वर नहीं क्या क्या है, चलो छेखे अब तुम हो आगे तुम जा शेजनी कि बारे में पारे में और पूलीस कोुम लोगों पर जड़ा सभ इंब होगा सो चाहिए क्य किआ होगा, अब ये क्या है? हमारे केस से जुड़े सारे सबूत इस पेंडराइव में हैं इसे ध्यान से रखना यखीन है वो हमें पकड़ लेंगे तुमें इसे उस दिन कोट में लेकर आना होगा जिस दिन पुलिस हमें अरेस्ट करके हम तीनों को कोट में पेश करने वाली होगी इस बात का ध्यान रहे कि जैसे ही पुलिस हमें पकड़े तब तक बैंक में लूट की खबर हर न्यूस चैनल तक पहुच जानी चाहिए जब हम यहां से निकलेंगे तो तुम लोग फोन करके पुलिस को बता देना कि लूटेरे इस कार में जा रहे हैं तुम केस को अच्छे से समझ लो और कोट में इस केस पर बहस के लिए अच्छे से तयार है ना तुम दोनों इस केस को समझने में इसकी मदद करना समझी मैडम तीन आदमी जो सम्राज पेट बैंक रॉबरी में शामिल हैं वो इस वक्त विजय नगर की तरफ जा रहे हैं कार नंबर के जिरो नाइन एम ए सेवन जिरो सेवन नाइन क्या मैडम आप हमारे साथ मजाग कर रही हैं आर यू प्लेइंग मारवल्स चानती हैं लूट को हुए दस दिन बीच चुके हैं पूरे के पूरे बारा करोड की लूट हुई है मैने प्रेजिजेंट को पहले ही राजी नामा पत्र पकड़ा दिया है और उसमें लिखा है कि अगर पंदरा दिन में पैसे वापस नहीं आए तो मैं रिजाइन कर दूँगा अब स्रब पास दिन बचे हैं अब आप ही बताइए कि आप कर क्या रही है अब यह यहां इंगलीज चाड़ रहा है मैं हाथ पर हाथ धरे तो नहीं बैठी हूँ ना कोई भी केस सुलजाने में थोड़ा टाइम तो लगता है न और कितना वक्त चाहिए तुम्हें एक केस के लिए एक साल चाहिए क्या इदर दर घूमने के लिए मुझे तो ऐसा लग रहा है तुम बहाने बना रही हो इंक्वाइरी होती है और जब साबित होता है कि यह मुझरिम है तब जेल में डालते हैं उसके बाद आपको ख़बर मिली जाती है इससे पहले कि तुम्हारी न्यूज आएगी मेरी कुसी जा चुकी होगी और ये भी हो सकता है कि सुबह सुबह हमें है में सुबह लक्षमी के गीत सुने की आदत ना हो लेकिन सुबह सुबह चीखते लोगों की आवाजे जरूर सुनाई देती है लोग आपके घर के पास क्यों चिल लाते हैं इन लोगों के पैसे लोट गए हैं वो और कहा जाएंगे देखो मुझे इस बारे में बात करने में कोई दिल्चस्पी नहीं है मुझे ये बताओ कि क्या तुम ये केस उठा सकती हो या नहीं नहीं तो ये कुरसी छोड़ दो यहां बहुत से लोग हैं जो इस कुरसी का इंतजार कर रहे हैं हम उन्हें यहां लाएंगे और अपना काम कर वा लेंगे मैडम यूर परफॉर्मेंस इस नॉट अप टुदा मार्क हाँ बताओ क्या हुआ था मैं सब सबसे क्याता हूँ मैडम ये सब एमले राजी गोड़ा का काम है मैडम उस ने इस काम को करने के लिए मुझे परसंडिस देने का वादा किया मैडम प्लीज मुझे माप कर दीजे मैडम मेरी सारी इस देद मिर्टी में मिल जाएगी मैडम को देवी मैडम को फोन आया मेरी तो किसमल चाह गई क्यों नहीं करना चाहिए था एनिबोडी एनिटाइम एबल तो कॉल हाँ ठीक है समझ गई समझ गई अभी का है आप आज मेरे भाई के जनम दिन की शांदार पाटी है आज मैं और मेरे सारे लड़के यहीं केंगरी केस्ट हाउस में हैं बर्डे पाटी कर रहे हैं और हमें नहीं बुलाएंगे जरूर बुलाएंगे बताईए गाड़ी का भेजनी की ज़रूरत नहीं है सर एडरेस भेजदीजी हम पहुँच जाएंगे ठीक है मैं अभी झाल झाल नागिन वारे वा, सूपर ड्रेंगिंग चल रही है, थोड़ी जगे दे अच्छा बताओ तू, मेरा नागिन डान्स कैसा लगा? आपके अंदर तो बड़ी एनरजी है मेडम, आहा, आई लाइक इट मेरी एनरजी छोड़िये सर, मुझे तो आपकी एनरजी जख्कास लगी सुबह उटकर आप जनता की परिशानिया सुनते हैं, उसके बाद मीटिंग करते हैं और रात को बारा के बाद बदे पार्टी, नाचना, गाना, क्या क्या कर लेते हैं मेडम, मुझे 100% विश्वास है, कि आप यहां मेरी एनरजी चेक करने नहीं आई हैं लाग तके की बाद, नहीं क्या? बैंक रॉबरी 12 करोड कैश तीन लड़के, हमें बता उनका इससे कुछ लेना देना नहीं है जिस आदमी के पास वो पैसा पड़ा है ना, उसने मुझे सब बताया और उसी के इमानदार आदमी ने तुम्हारे यहां आने से पहले मुझे सब कुछ बता दिया है आपको इन्फरमिशन दे कर उसने मेरा काम आसान मना दिया सर, है ना? सईका मेडम क्या बात है? तुम्हारा काम आसान हो या मुश्किली चीज़ से यहां कोई फरक नहीं पड़ता मेडम मुझे उस 12 करोड में से एक रुपया नहीं चाहिए लेकिन मुझे वो बैक जरूर चाहिए मैंने तो कुछ पूछा भी नहीं फिर भी आप सब बता रहे हो कहते हो और तो कि पेट में कोई बात नहीं टिकती आप तो उनसे भी कहे गुजरे हो इससे पहले कि मेरा दिमाग घुम जाए सब कुछ अपने आप बता दो सजा थोड़ी कम दिलवाऊंगी अगर मैं ना मानू तो वन आव बैक कोट पहुंच जाएगा यहां से बचकर जाओगी तब ही तो बैक कोट पहुंचेगा ना चाहे मैं यहां से बचकर निकलू या ना निकलू बैक तो कोट में पहुंची जाएगा आपकी जेल यात्रा तो पक्की है सर सनो जल्दी से पता लगाओ कि वह सुबूत किसके पास है ठीक है और उसे खत्म कर दो ठीक है देवी मैडम इन्हें भी खत्म कर दो यहां हुआ है हुआ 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 ह जब लड़कों से बात करोगे ना, तो उनसे ज़रा पूछ लेना, कि वो पैसों से भरा हुआ बैग उन्होंने कहां रखा है, और ध्यान रहे, उस वक्त अपना फोन अन रखना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है मेड़म, यहाद तो स्रिफ दो लड़किया दिख रहे हैं भाई, वो तीसरी लड़की कहां गाएब हो गई, ठूड़ों से, हे भगवान, आज अदालत में फैसला होने वाला है, हमारी रक्षा करना, मैंने कहा ना, मेरे पास कोई सुबूत नहीं, सच में तुम्हारे पास नहीं है, मेरे पास नहीं है, फिर तो तुम्हें, सिंदा रखने का कोई फाइदा नहीं, सोब्राज पेट लग्षपी, कॉबरेटिव बैंक में हुई लूट का अंति फैसला आज जल्द ही कोट में आने वाला है, आज कल के युवा को काम करके पैसे कमाने में कोई दिर्चस्पी नहीं, उन्हें जल्द से जल्द अमीर बनना है, उन्हें लगता है कि वो बैंक पैसे ही लूटती रहीं, तो ये गरीब लोग आगे आखिर क्या कर पाएंगे, मैंने अपना सारा पैसा पाई-पाई करके जोड़ा था, ताकि मेरे बच्चे पर सके, हमारी तरह घुट-खुट करना जिये, कुछ भी करो और हमारे पैसे वापस दिला दो, गरीब लोगों क तो ऐसी कड़ी सजा मिलनी चाहिए, कि कभी कोई ऐसा काम करने की बारे में सोच भी ना सके, और लोगों को इससे सीख मिल सके, राजे के लोगों का मानना है, कि जब पुन्हेगारों को ऐसी सजा मिलेगी, तभी घटनाओं को रोका जा सकता है, सुमराज पिट लक्षमी कौपटिव बैंक के चोरों को, पुलिस ने सभी को हिरासत में ले लिया है, और अब कोट के सामने पेश करेंगे, आप इस वक्त देख रहे हैं, कि पुलिस इन तीन चोरों को ले जा रही है, अब थोड़ी ही देर में बहस शुरू होने वाली है, पुलिस के साथ साथ इनोंने कोट को भी धोखा दिया, मेरी गुजारिश है, कि इन तीनों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, यह मेरी अदालत से दर्खास थे, अब्जेक्शन, यहाँनर, यहाँनर, पब्लिक प्रोसीक्यूटर के पास कोई गवा नहीं, जो यह साबित कर सके कि कड़ घर में खड़े तीनों लोग अपरादी है, इनके पास इसका कोई प्रूफ नहीं है, केवल शक के बिना पर इनहें अपरादी कहना, बिलकुल गलत होगा, यहाँनर, इनहें छोड़ देना चाहिए, इनके एक एक गुना का मेरे पास सबूत है, जिसे मैं साबित कर सकता हूँ, मैं इनसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, इसके लिए मैं आपकी इजाज़त चाहता हूँ, ताकि मैं कोर्ट के सामने साबित कर सकता हूँ, आप सभी मार्च की पंद्रह तारिक को सोमवार कहां पर थे, मैं तो सदाशिव नगर में था, और तुम राजाजी नगर, फाइन, और आप मालक्षमी ले आउट, नहीं यह नहीं हो सकता, यह सभी जूट बोल रहे हैं, यह तीनों उस दिन एक साथ सोमराज पेठ में ही थे एक साथ मिलकर इनोंने बैंक लुटा, फिर कार को विजय नगर वाटर टैंक के पास रोका, बैक को खाली किया और उसे फेक दिया, इस बात का सारा सबूत इस पेंड ड्राइब में है योर अनर, इनोंने जिस कार का इस्तेमाल किया था, वो विजय नगर सिगनल से गुजरी थी, हमारे पास इसका भी सबूत है, उसकी CCTV फुटेज भी है, और इतना ही नहीं और उनर, विजय नगर आने से पहले, इन लोगों ने पैट्रोल पंप से डीजल भी भरवाया था, और उसके बाद विजय नगर बस्टैंड से निकले, फिर विजय नगर बारुती मंदिर के पास इन्होंने किसी से एडरेस पूछा, इसका भी सबूत है, इस सब का क्या मतलब, ये लोग के जिरो टू जे डबल सेवन नाइन कार से पैट्रोल पंप की तरफ आये और विजय नगर बस्टैंड को पास किया, फिर विजय नगर से लेफ्ट लिया, फिर सीधा जाकर इस चलो जल्दी चलो, मैंडम ये तो खाली है ये आप इस बार में कुछ कहना चाहते हैं, यूरॉर इस से पहले हम कुछ कहें हम कुछ पूछना चाहते हैं, हिनसान के बनाए, पैसो की कीमत हम इसानों से ज्यादा कैसे हो गई है, बथा ये यूरॉ अरो, मिस्टर पब्लिक प्रोसेक्यूटर क्या आपके पास इस बात का जवाब है आपके पास है आपके पास है चलो आप ही बता दो नहीं है न और तुम लोग बस बुद बनकर बैठे रहो तुम्हें किसी भी चीज से क्या फर्क पड़ता है क्या यहां एक भी ऐसा आदमी है जो मेरे सवाल का जवाब दे सकता है कोई है बलो जांसी नहीं है कोई भी आदमी सवाल का जवाब नहीं दे सकता क्योंकि कोई नहीं जानता कि सवाल का जवाब क्या है हर आदमी ने अपने आपको इस पैसे के बदले बेच दिया है उसी दिन पता चली हमें भी पैसे की कीमत जिस दिन हमने चोरी के उस दिने 65 साल की बुढ़िया उरत रास्ते पर भीक मांग रही थी मैडम उस बेचारी को अपने घर पर अपने नाती पुतों के साथ होना चाहिए था लेकिन उसको रोड पर भीक मांगना पड़ रहा था और उसका कारण है यह पैसा पता है वह कितना खुश हुई थ उसके खुशी का कोई ठीका आना नहीं था मैडम असल में उस नोट का जरूरत हम से ज्यादा उन गरीब लोगों को है फिर हम थोड़ा और आगे गये तो हमें साथ-ाठ साल की बच्ची दिखाई दी वो रोड पर फूल बेच रही थी इसके पीछे का कारण भी पैसा आई है जब हमने उसे 2000 का नोट दिया तो उसे देखकर वो बहुत खुश हो गई जैसे 10 दिन के फूल उसने एक घंटे में बेच दिये हो उसे तो किताबों, कौपीों, पैन के बीच होना चाहिए था लेकिन वो पैसों के लिए सड़क पर मेहनत कर रही थी मुझे आपसे एक बात जानी है या ओनर, क्या ऐसे हालात हम हमारे देश के बच्चों के लिए बदल नहीं सकते, बताइए ओनर इस सब का कारण है, हमारे देश के वो अमीर लोग जो सरकार को धोका दे रहे हैं अगर वो सौ कमाते हैं, तो टेक्स बचाने के लिए बीज दिखाते हैं और बचे असी, उसका कोई हिजाब नहीं, उसे कहते हैं ब्लैक बनी और कई तरीके हैं जिससे इस ब्लैक बनी को अच्छी तरह से छुपाया जा सकता है ये सरकारी अधिकारी बड़ी बेश्चरमी से हमसे रिश्वत मांगते हैं हम जैसे लोग ऐसे ही बुरे लोगों की वज़ा से इस तरह के काम करने के लिए मजबूर होते हैं असल में मैं एक मेडिकल स्टूडन्ट हूँ मैंने मेहनत की अच्छे मार्ग्स भी लाया और कॉलेज में एड्मिशन के लिए गया उन्होंने का कम कम यूर फ्यूचर अफ इंडिया इंडिया को तुम जैसे डॉक्टर्स की जरूरत है 200% तुम एक बहुत अच्छे डॉक्टर बनोगे तुम्हारे लिए कॉलेज में बड़े-बड़े लेक्चर और जैजो तुम्हें MBBS पढ़ाएंगे बढ़िया लाब है एसी रूम है और इन सारी सुविधाओं को पाने के लिए इस स्टुडेंट्स को कॉलेजिस में रिश्वत देनी पढ़ रही है अगर ऐसा हो रहा है मुझ जैसे एक मेरिट स्टुडेंट के साथ तो जिने मेरिट सीट नहीं मिली उनका क्या यह सब जो भी हो रहा है न वो ठीक नहीं हो रहा है यह और हमारा देश तब तक अगर नहीं बढ़ेगा जब तक यह रिश्वत गुरी बन नहीं होएगा और सुनिए यह और ओनर जिस अधिकारी ने रिश्वत लेकर नौकरी लिए कभी आम लोगों के बारे में नहीं सोचेगा ना इस देश के बारे में सोचेगा ना ही वो कभी इमानदारी से जीएगा बनकि यह सोचेगा कि जो पैसे उसने रिश्वत में दिये उसे वापस कैसे कवर करें और फिर वो भी पैसे कमाता है रिश्वत से पुराने दिनों में हमारे बुजर्ग लोग चावल के बदले ताल देते थे वो एक सामान के बदले दूसरा सामान देते थे ऐसा वो लोग जरूरत के हिसाब से करते थे ऐसा वो इसलिए करते थे क्योंकि वो पैसे से ज्यादा प्यार को इज़त देते थे लेकिन आज के जमाने में हम लोग इस कागस के टुकडे पर अपनी चांद देते हैं क्या हम पैसे देकर अपने मरे हुए बापको वापस ला सकते हैं या फिर मेरे पास बहुत पैसे होते हैं तो क्या अप उनकी माँ वापस आ जाती पैसा देकर सूरज को पूरप की बज़े पश्चिम से उगने के लिए बोल सकते हैं क्या कोई जानसी नहीं है मैडम मैडम आदमी की कीमत पैसे से जादा होती है ना कि पैसे की कीमत आदमी से हमारे प्रधान मंत्री ने खुद सवच भारत मिशन की शुरुआत सिर्फ सडकों की सफाई करने के लिए नहीं की थी वो सिस्टम को भी साफ करना चाहते हैं जो अंदर से सडा हुआ है और ये फाइल पहुचाने वाले प्यून से लेकर उस मिनिस्टर तक लागू होता है जो उस पर साइंग करता है नहीं तो जैसे सपने हमारे परिवार के है डॉक्टर इंजिनियर बने के वैसे सपने ये गरीब बच्चे कभी देख नहीं पाएंगे कभी देख नहीं पाएंगे, Your Honor क्यूंकि इन करिभूं के पास इतना पैसा नहीं है कि इस सिस्टम की तैगी हुई रिष्वत दे सके इन्होंने हमारी एजुकेशिन की कीमत फिक्स नहीं किये यह हमारे परिवार कि कीमत है उनके पसीने की कीमत है हमें बस एक प्लैटफॉर्म की जरूरत थी बात कहने के लिए Commission अब आगे क्या करना है वो आपके हात है कि दुम लोगोंने उस पैसे का क्या किया इसका कोई सबूथ है हां है ना ज़रूर देंगी हो यॉर हॉनर बात यह कि यॉर हॉनर हमारे पास हमारे हर एक काम का सबूथ है हम आपसे इतनी घुजारिश करते है कि उसके लिए कि हमें थोड़ा वक्त दिया जाए ताकि हम वह आपके सामने ला सके बहुत ही बढ़िया कहानी सुनाई आप लोगों ने यूर अनर इन लोगों ने ना तो पैसे वीजय नगर में फेके और ना ही उसे किसी नंदनी ले आउट में इन्होंने सारा पैसा हवाला कर दिया वेर बैंक कॉप घुमे सेंडविच मसाज ओयल मसाज करवाई और सारे पैसे ओड़ा दिये इन लोगों ने उस पैसे से पूरी मौज मस्ती की है यह जूट हो रहे है कोट को सच्चाई के लिए सबूत चाहिए तुम्हारे पास कोई सबूत है क्या वो यह उर अनौर सिस्टर हां प्लीज मुझे अपना फोन दीजे लो सारे बयानों को मद्दे नजर रखते हुए तीन लोगों को दोशी करार दिया जाता है यह कोट इस केस में इस केस से जड़ा एक बहुत ही एहम सुबूत में कोट के सामने पेश करना चाहूंगी इसलिए मुझे इस मामले में एमेले राजुगोडा से पूछताच करनी है और मैं चाहती हूं कि आप मुझे इसकी इसकी इजाज़त दें यह उर आनौर इसके पास कौन सा प्रूफ है आपका नाम राजुगोडा आप क्या काम करते हैं मैं सुम्राज पेट का एमेले हूं और समा सेवा करता हूं इफ यू दों माइन क्या मैं आपके कोट की जेब चेकर सकती हूं कोट की जेब क्या पेंट चेक कर लो थैंक यू एक्स्क्यूज मी प्लीज आपके पास यह पेंट ड्राइव कहां से आई बताएंगे वैसे अगर आपको पता होता तो शायद यह यहां होती ही नहीं और आप यहां नहीं आते हैं Your Honor, यह वही सुबूत है जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रही थी. इस पैन ड्राइव में सब कुछ है. मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि एक बार आप इसे जरूर देखें. इससे सारा कसारा सच सामने आ जाएगा. मुझे बस यही कहना है, Your Honor. Good morning, Sir. पैसे लाए हो ना? जी, Sir. यह नहीं के, Sir. रख लीचे. अच्छा हुआ आप जल्दी आगए. अच्छी फिटनेस मेंटेन है. मुझे लगता है आपकी रफ्तार चीते जैसी होगी. अगर आपके जैसा आदमी हमारे हाथ से निकल जाता, हमारे पुलिस डिपार्टमेंट का बहुत बड़ा नुकसान हो जाता. आपकी पोस्टिंग छोटे-मोटे एरिये में नहीं. एम जी रोड में पोस्टिंग कर दूंगा आपकी. ओप कलेक्शन होता है वहाँ. आपके प सारी 6-7-1991 है और अब तुम 26 साल के हो गए हो. तुम्हारा वोटर नाम चमराज पैट के वार्ट नमबर 6 में शामिल है. तुमने इससे पहले तीन बिधान सभा और चार लोग सभा के चुनाओं मिस किये हैं. और आप तुम ऐसा मत करना. और आप जाओ. शुकरवार सुबा पांच बजे से तुम्हारे अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं. इसके बाद तुम पक्का इंडियन बन जाओगे. वो भी प्रॉफर डॉकुमेंट्स के साथ. हपी बादे तु यू. अब क्या चाहिए? अब क्या चाहिए? अब क्या चाहिए? पिछली बार तुम सिर्व अब अबना टैनेंट लेकर रहाया थे. लेकिन इसबार तैनेंट के साथ मैसे की ताकत भी लाया है. अब डेफनेटली यू बी अफंटास्टिक दॉक्तर. तुम ज़से दॉक्तर इस समाज को देने में मुझे बहुत ही कर मैसूस होगा. अल दी बस्त मैब बॉइ. यू अनर इन तीनों लड़कों ने बैंक रॉबरी के दारान जो पैसा लुटा है वो जनता का नहीं है. इस एमेले राजु गवडा का है. नवंबर एट, हमारे प्रधान मंत्री जी ने पांत सो और सो के नोट पर पाबंदी लगाई थी. उस वक्त हमारे देश के अमीर लोग और हमारे पॉलिटीशन नोट एक्सचेंज में लगे हुए थे. उन में से हमारे एक एमेले साब ये भी थे. इन्होंने बैंक मैनेजर क के साथ मिलकर एक अकाउंट खुलवाया और उसमें करोडों रुपे पैसे जमा किये. वो अकाउंट इसी लिए खुलवाया गया था. अगर ये दो हजार के नोट रखते तो इन्हें हमेशा डर रहता कि किसी भी वक्त रेट बढ़ सकती है. लेकिन बैंक में रहेगा तो कभ कुछ भी नहीं होगा. इन्होंने बैंक को सेफटी लॉकर की तरह यूज़ किया. ये तीन लड़की ये बात नहीं जानते थे. इन्होंने पैसा लूटा और लोगों में बाड़ दिया. लेकिन रॉबरी होने के बाद बैंक मैनेजर ने सोचा कि मीडिया के सपोर्ट से ये जनता तक ये बात पहलाएंगे कि ये पैसा जनता का है. और पुलिस जल्दी ही ये सारा पैसा ढूंड निकालेगी. वैसे ये एक बहुत ही अच्छी सोच थी. हमारे प्रधान मंतरी ने ब्लैंक मनी को बाहर निकालने के लिए इस नोड बंदी का एलान किया था. और नोड बंद हो गए. लेकिन हमारे बैंक मैनेजर को, बड़े बड़े नेताओं को और अमीर लोगों को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ा. अगर समाज की मदद ही करना चाहते थे, तो ये काम करने की बचाए तुम लोगों को CID या CBI के पास जाना चाहिए था. आपको क्या लगता है, वो मदद करते हैं? वो भी तो इन नेताओं और अमीर लोगों की जेब में बैठे हुए हैं, जिसके कारण हमारे जैसे गरीब लोग उन तक कभी पहुँच नहीं पाते हैं. तो फिर इस तरह से लोगों की मदद कैसे होगी? इससे लोगों की मदद जरूर होगी. हम तीनों ने टिकनोलोजी के साथ अपने टैलेंट का इस्तमाल किया है. उप्पुहुलिखारा.com नाम की वेबसाइट हमने शुरू की है. आज के वक्त सब के पास मोबाइल है, जिसमें कैमरा भी होता है. जब कभी कहीं अन्याय होगा तो वो उसे मोबाइल से शूट करके वेबसाइट पर डाल सकते हैं, जो पुकता सुबूत होंगे. और इसी डर से यार ओनर, लोग गलत काम करने से डरेंगे ताकि उन्हें शर्मसार ना होना पड़े. अगर किसी ने वीडियो अपलोड की, तो बहुत से लोग पर सभी बराबर हैं. कोई भी इस वेबसाइट पर छोटा या बड़ा नहीं है. ये वेबसाइट हमने देश की भलाई के लिए बनाई है. उन लोगों के लिए बनाई है, जो इस समाज में इमानदारी से जीना चाते हैं. इसके पीछे हमारा सिर्फ एक उद्देश है, कि आ सारे बयानों को अच्छी तरह सुनने के बाद और सभी सबूतों को देखने के बाद कटगरे में खड़े तीनों लोग जिन्होंने हमारे समाज के उपरी तपके के लोगों के द्वारा अन्याय सहा है. और फिर भी इन्होंने गरीब लोगों की मदद की है, जिसके लिए इज़त मरी कर दिया जाएगा. कोट ये भी हुक्म देती है कि MLA राजु गवडा और बैंक मैनेजर को इसी वक्त हिरासत में लिया जाए, क्योंकि इन दोनोंने मिलकर इस बैंक की आड में इस काले धन की हेरा फेरी ही है. Thank you, Honor. Thank you. अगर अच्छे लोग अच्छा काम करना चाहते हैं, तो उन्हें कोई नहीं रोग सकता. ये तीनों लड़के इस बात का अच्छा सुबूत है. क्या आपको पता है कि आजकल इन तीनों लड़कों का क्या हाल है? आपको लगेगा कि ये तीनों अपनी लवर्स के साथ मज़े में होंगे. लेकिन आपको पता है मुझे क्या लगता है? मुझे लगता है ये लोग अपने दूसरे प्लैन पर काम कर रहे हैं. क्या है इनका दूसरा प्लैन?